दोस्तों, christmas season आ चुका है और आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं christmas से रिलेटेड कुछ बहुत मजेदार Facts के बारे में, कुछ ऐसी बातें जो christmas के बारे में शायद आपको नहीं पता होंगी। क्या आपको पता है कि हर साल नॉर्वे लंदन को एक home grown Christmas tree present करता है, भेजता है? हर साल नॉर्वे से एक पेड़ जाता है लंदन की तरफ। ये 20 मीटर बड़ा पेड़ होता है जो कि वहां के एक बहुत ही प्रसिद्ध जगह पर लंदन में लगाया जाता है। ये हर साल इसलिए भेजा जाता है क्योंकि नॉर्वे की मदद की थी यूके ने वर्ल्ड वॉर टू में, और उसी चीज को thank you बोलने के लिए नॉर्वे हर साल खुद एक उगाया हुआ पेड़ भेजता है जिसे वो christmas ट्री कहता है और एक प्रेजेंट होता है लंदन के लिए। क्या आपको पता है कि Santa Clause ही इकलौता कैरेक्टर नहीं है जो christmas से जुड़ा हुआ है? दरअसल अलग-अलग कंट्री के हिसाब से अलग-अलग कैरेक्टर जुड़े हुए हैं। जैसे अगर इटली की बात करें तो ला बफाना नाम की एक विच है जो कि झाड़ू पर बैठकर जाती है और बच्चों को प्रेजेंट बांटती है। ऐसा भी मानना है कि वो सिर्फ अच्छे बच्चों को ही प्रेजेंट बांटती है, बुरे बच्चों को कुछ भी नहीं देती। ऐसी आइसलैंड एक कंट्री है जहां पर यूले लैड्स नाम के तेरह अजीब से वो है ट्रोल्स हैं जो कि जगह-जगह जाते हैं और गिफ्ट बांटते हैं। तो आइसलैंड में बच्चे क्या करते हैं कि अपने विंडो के नीचे जूते खुले छोड़ देते हैं। उनका ये मानना है कि ये यूले लैड्स जो तेरह मिस्चीवियस ट्रोल्स हैं वो प्रेजेंट रख के जाते हैं। जो अच्छे बच्चे बच्चे होते हैं उनको प्रेजेंट रख के जाते हैं, जो बुरे लोग होते हैं उन्हें रख के जाते हैं सड़े हुए आलू। आपको पता है 1644 में christmas मनाना इलीगल घोषित कर दिया गया था इंग्लैंड में 1644 में। हालांकि उस वक्त पर यह मानती थी सरकार कि christmas का जो रियल चीज है, जो उसका एक महत्व है, वो खत्म हो गया, इसलिए christmas को बैन ही कर दिया। फिर भी लोगों ने चोरी छुपे घर में christmas सेलिब्रेट किया था बहुत सारे लोगों ने। 20 साल बाद उसको लीगल किया गया। सो that means England में ऐसा वक्त भी था कि 20 साल तक christmas मनाना गैरकानूनी था। 1644 में, जो कि आज से बहुत साल पुरानी बात है, लेकिन ये बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि किसी त्योहार को भी इलीगल घोषित किया जा सकता है क्या? क्या आपको पता है कि आप दुनिया में कहीं से भी यूनाइटेड स्टेट्स में सेंटा को लेटर लिख सकते हैं? यूनाइटेड स्टेट्स की जो पोस्ट है वो प्रोजेक्ट सेंटा अलाउ करती है। इसका मतलब है बच्चे लेटर्स लिख के पोस्ट कर दें और वो सेंटा को पहुंच जाएगा। अब आप जानते हैं कि सेंटा असली में नहीं होता। अगर आप बड़े हो गए हैं और वयस्क हैं और एडल्ट हैं तो आपको पता होगा सेंटा कुछ नहीं होता। सेंटा असल में नहीं होता। सेंटा सेंट निकोलस का ही एक रूप है। ये एक सेंट हुआ करते थे जो कि जरूरतमंदों की मदद किया करते थे। वो एक इंसान है तो वो पूरी दुनिया में सबकी मदद तो नहीं कर सकते, इसलिए उनका रूप लेके ही बहुत सारे लोग Santa Claus बनके जो भी अपने आस पड़ोस जरूरतमंद होते थे उनकी मदद करते थे और बोला यह जाता था कि Santa Claus ने मदद कर दी। तो आप ये बात जानते हैं कि Santa Claus असली नहीं है, लेकिन असली है भी। वो कैसे, वो मैंने आपको बता दिया। ये शायद ऐसा भी हो सकता है कि सागर भाई नहीं जानते हो, और शायद इस christmas आपके घर में सही में सेंटा आ जाए, हो सकता है। तो ये प्रोजेक्ट सेंटा चलाता है अमेरिका, जिसमें आप कोई भी लेटर भेजोगे तो वो प्रोजेक्ट ऐसा ही चलाया गया है कि वो लेटर्स कोई वॉलंटियर करते हैं, जो लोग वो पढ़ सकते हैं और वो सेंटा के बिहाफ में रिप्लाई कर सकते हैं, या जो भी प्रेजेंट किसी बच्चे ने मांगा है उसको वो प्रेजेंट भी दे सकते हैं। सो ये चीज चलती हुई आ रही है। और मैं आपको बताऊं, मैं इंडिया के सेंटा के बारे में भी बता सकता हूं कि आप इंडिया में भी मेल कर सकते हैं सेंटा को, उसकी डिटेल मैं इस वीडियो के एंड में दूंगा, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। सो हाँ, अमेरिका में ऑफिशियली आप सेंटा को ईमेल या लेटर लिख सकते हैं और शायद बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि उसके रिप्लाई भी आ जाए। क्या आपको पता है कि ऑस्ट्रिया में christmas के दिन जो बच्चे अच्छे होते हैं उनको तो प्रेजेंट मिलते हैं, जो बच्चे अच्छे नहीं होते हैं उन्हें मिलता है एक डरावना कैरेक्टर जिसका नाम है क्रैम्पस, जो कि बुरे बच्चों को डराता है और उनको मजबूर करता है कि तुम्हें अच्छा बिहेव करना करना चाहिए और करो भाई, तभी तुम्हें सेंटा मिलेंगे। जो, जो बुरे बच्चे हैं, जो नॉटी बच्चे हैं ना, उनके पेरेंट्स चुपचाप बता देते हैं कम्युनिटी के क्रैम्पस को, भाई हमारे घर में एक शैतान है, शैतान का नाम ना है, <laughs> इसे आके तुम देख लेना। तो जो वही लोग हैं वो क्रैम्पस वगैरह बनते हैं, बुरा दानव बनते हैं, वो बच्चे को आके डराते हैं, बोले क्या रे तूने बारह महीने बड़ा आतंक मचाया, तेरे को गिफ्ट तो नहीं मिलेगा, तुझे मिलेगा ये भयानक राक्षस, इसलिए अच्छे बच्चे बनो। क्या आपको पता है कि पहला क्रिसमस ट्री किसने इस्तेमाल किया था? देखो भाई, उस आदमी का पता और <laughs> मोबाइल नंबर तो मेरे पास नहीं है, बट पहले जो क्रिसमस ट्री है वो इजिप्शियंस ने इस्तेमाल किए थे, यानी कि एंशिएंट इजिप्ट में क्रिसमस ट्रीज को डेकोरेट करने का चलन चला था। वहां पर जो क्रिसमस ट्री डेकोरेट किए जाते थे वो एलईडी लाइट तो होती नहीं थी बेटे, ना नकली के गिफ्ट होते थे थर्माकोल वाले। उस वक्त पे नट्स एंड ड्राई फ्रूट्स से उसको सेलिब्रेट किया जाता था। ये पाइन के या फिग के ट्री होते थे और वो बहुत टॉल होते थे, एवरग्रीन ट्री होते थे और बहुत हार्श विंटर में भी बहुत चल जाया करते थे, इसलिए वही ट्री बचते थे। बाकी बेटे आप सोचो आम का पेड़ माइनस फिफ्टी डिग्रीज में चल जाएगा, तो ये आपकी गलत फहमी है दोस्तों, आम गर्मी में होते हैं। <laughs> तो जो पाइन वगैरह ट्री होते हैं सर्दियों में मिल जाते हैं, तो इजिप्शियन उनको इस्तेमाल किया करते थे। बाद में जो अभी मॉडर्न क्रिसमस ट्री हम देखते हैं ये सिक्सटीन्थ सेंचुरी के बाद लोग इसको डेकोरेट करना लोगों ने शुरू किया था, उससे पहले तो ऐसे ट्रीज नहीं होते थे christmas के लिए। ऐसा कहा जाता है ना, बारह दिन christmas के, xmas season आ चुका है, टिस सीजन आ चुका है, तो बारह दिन क्यों होते हैं christmas के? और जीसस क्राइस्ट तो एक वक्त पे पैदा हुए थे, तो ये बारह दिन सेलिब्रेशन क्यों? आपको मालूम है जब जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था तो वहां पर कुछ तारे फ्लैश हुए थे, ये कहानी है आपने भी पढ़ी होगी। तो कुछ राजा थे, तीन राजा थे जिन्होंने बारह दिन का सफर तय किया था उन सितारों को देखते हुए, उससे वो वहां तक पहुंचे थे जहां पर जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था। वहां पर जाकर जीसस क्राइस्ट को उन्होंने बहुत सारे उपहार, सेंट, खाने की चीजें, ये सब उपहार दिए थे। तो उन राजाओं को बारह दिन लगे थे जीसस क्राइस्ट तक पहुंचने के लिए, तो इसीलिए उसको ट्वेल्व डेज का सेलिब्रेशन बहुत सारे देशों में माना जाता है, इसीलिए कहा जाता है बारह दिन christmas के। ये फैक्ट ज्यादातर लोगों को नहीं पता, लेकिन अब आपको पता है। क्या आपको पता है कि पोलैंड में मकड़ी के जालों को christmas सीजन पर नहीं हटाया जाता और उसकी एक स्पेशल रिस्पेक्ट है? मतलब सागर भाई, मकड़ियों के जाले की स्पेशल रिस्पेक्ट क्या बात कर रहे हो? दरअसल पोलैंड में लोगों का यह मानना है कि जब जीसस क्राइस्ट का जन्म हुआ था तो बहुत ठंड थी, और जब उनका जन्म हुआ था तो उनको ठंड से बचाने के लिए मकड़ियों ने जाला बुना था।
मकड़ियों ने कुछ ऐसा जाला बुना था कि वो कंबल के रूप में बन गया था, तो इसीलिए जीसस क्राइस्ट को ठंड से बचाया था। इसीलिए बहुत रिस्पेक्ट करते हैं वो लोग स्पाइडर वेब की, इसीलिए christmas सीजन पे स्पाइडर वेब्स को पोलैंड में बहुत सारे लोग हटाते ही नहीं हैं। तो दोस्तों ये थी christmas की बहुत ही मज़ेदार Facts की वीडियो। I hope आपको पसंद आई होगी और ये christmas का सीज़न आप बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करेंगे। अब सेंटा होता है या नहीं होता ये तो भगवान ही जानते हैं, लेकिन हम जानते हैं लोगों की मदद करना। और आप अगर सेंटा से कांटेक्ट करना चाहते हो तो आपकी स्क्रीन पर ये ईमेल आईडी है जिस पर अगर आप मैसेज करते हो तो शायद सेंटा आपको रिप्लाई कर दें इंडिया में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and merry Christmas.